आइए जानते हैं कि एक परसेंट लोग ही सफल क्यों होते हैं। जिंदगी में सब कुछ हासिल करने की इच्छा किसकी नहीं होती, सबसे आगे रहने की इच्छा किसकी नहीं होती, पैसे कौन नहीं कमाना चाहता, नाम किसको अच्छा नहीं लगता। लेकिन आज मैं चाहता हूं आपका नाम सबसे लास्ट में हो उस लिस्ट में जिस लिस्ट का नाम है हार मानने वाले लोग। अगर आज मैं सौ बंदों से कहूं कि कल से रोज सुबह सात बजे उठना है और वो सौ के सौ बंदे अभी मान भी जाएं, तो कल सुबह पता है क्या होगा, सौ में से सिर्फ अस्सी लोग ही उठेंगे। परसों क्या होगा, अस्सी में से सिर्फ पचास लोग ही उठेंगे। तीसरे दिन क्या होगा, पचास में से सिर्फ बीस लोग ही उठेंगे। चौथे दिन सिर्फ दस लोग ही उठेंगे। पांचवें दिन पांच उठेंगे। छठे दिन दो उठेंगे। लेकिन सौ में से जो आखिरी बंदा है, जो उस लिस्ट का एक परसेंट है, वो उस काम को नहीं छोड़ेगा। जो टारगेट उसने अपने लाइफ में फिक्स किया है, चाहे उसको I dot A dot S बनना हो, उसको एक सिंगर बनना हो, एक्टर बनना हो, आर्मी ज्वाइन करना हो, डॉक्टर बनना हो, कुछ भी करना हो, वह बंदा उस हार मानने वाले लिस्ट में हमेशा सबसे लास्ट में रहता है। और यही सबसे बड़ा रीजन है कि जिसको दुनिया सबसे लास्ट में समझती है वो सबसे लास्ट में नहीं होता, बल्कि दुनिया के एक परसेंट एक्सेप्शनल लोगों में होता है। और इसी वजह से उसको लाइफ में वो सब मिल जाता है जो उन निन्यानवे परसेंट लोगों के पास नहीं होता है। जिस टारगेट को पाने के लिए निन्यानवे परसेंट लोग ख्वाब देखा करते हैं ना, सेम उसी टारगेट को वो एक परसेंट बंदे हासिल कर लेते हैं जिन्होंने अपने निन्यानवे परसेंट सुखों का त्याग कर दिया है। एक सौ परसेंट तो कोई भी नहीं होता, लेकिन परफेक्ट बनने का इरादा एक सौ परसेंट होना चाहिए। और कुछ लोग तो उन एक परसेंट के भी एक परसेंट में होते हैं, लाखों में एक होते हैं, करोड़ों में एक होते हैं, पूरी दुनिया में गिने चुने होते हैं। लेकिन उनकी शुरुआत है ना वो उसी लिस्ट से होती है जो मैंने आपको शुरू से बताई थी। जिंदगी में सब कुछ छोड़ने की हिम्मत कर लेना, लेकिन मेरे दोस्त हिम्मत छोड़ने की हिम्मत मत करना। जिंदगी में किसी भी हार को गले लगा लेना, लेकिन हिम्मत हारने की हार को गले कभी मत लगाना। अगर आपको दुनिया के एक परसेंट के लोगों में आना है तो उस माइंडसेट बाहर निकलना पड़ेगा जिसमें आपके आसपास के निन्यानवे परसेंट लोग फंसे हुए हैं। वह निन्यानवे परसेंट यही सोचते हैं कि जो काम आप कर रहे हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मैं कहता हूं फर्क पड़ता है। जो पत्थर नदी में गिरता है ना वो एक महीने में चिकना होता, कई साल लगते हैं। लेकिन आप तो इंसान हो, इंसान में सक्सेस की चिकनाहट उसी दिन से आने लगती है, है जिस दिन वो उन हार मानने वाले लोगों के लिस्ट में सबसे नीचे आ जाता है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।